3.4 शिल्प सौंदर्य तुल्सी की कावे कला की बाणगी आप देख चुके हैं भाव और शिल्प छेत्रों में वे बेजोड हैं आईए यहां कावे शिल्प के दृष्टी से एक बार पुना अवलोकन करें 1. अलंकारों का सहच प्रयोग तुल्सी की कविता में भाव वर्णन के साथ-साथ अलंकार स्वभाविक रूप में पिरोय गए हैं थोपे नहीं गए जैसे नीरज नयन नेह जल बाढ़ है नीरज की समान भरत के नेत्रों में स्नेह का जल बढ़ गया उपमार रूपक अनुप्रास का सहच सौंदर्य ख पगपग पर अनुप्रास के सहच प्रयोग में भी तुल्सी सिद्वस्त है विशेश कर छेकानुप्रास केवल एक बार आवरित्ती में जैसे सुनी मुनी वचन राम रुख पाई पुल की सरीर सभा भय ठाड़े खेलत खुनीस न कबहू देखी वस्तत ऐसे प्रयोग यत्र तत्र प्रचूर मात्रा में है आप स्वयम खोच कर लिखिए वृत्ती नुप्रास एकादिक कबार आवरिती का एक उधारन दर्शनिय है रदय हेरी हारेउ सब ओरा एक यभाती भलेही भलमूरा ग उधारन द्रिश्टांत फाई की कोदव बाली सुसाली मुकता प्रसव की संबुख काली घ उपमा मोर अबाग उददी अवगाहू दो नादात्मक्ता मधुर वर्णों के प्रयोग से कविता में नादात्मक्ता भी तुलसी की कविता का प्रमुख गुण है जैसे सुनी मुनी वचन राम रुख पाई नीरज नयन नेह जब बाढ़ है मातु मंदी मैं साधु सुचाली अपनी समुझी साधु सुची कोभा जारे उजाय जननी कही काको तीन साभी प्रयोग तुलसी अनेक शब्दों में से सरवादिक उप्युक्त शब का जान मूझ कर चयन करते हैं इसे कविता में अर्थ गामभीरी भी आ गया है जैसे साधु सभो गुरु प्रभु निकट कहव सुथल सती भाव प्रेम प्रपंचु की जूट फूर जा नहीं मुनी रगुराओ उपर यक्त दोहे में जूट न बोलने के लिए पांच बहुत ही सबल कारण एक दोहे में पिरोए गये है चार प्रांजल अवधी तुलसी दास ने मानस की रचना अवधी भाशा में की है किन्तु उनकी अवधी बहुत मधूर प्रांजल शब्दावली से युक्त है जैसे पुल की सरीर सभाब है ठाड़े नीरच नयर नेह जलबाड़े पांच दोहा चौपाई चंद दोहा और चौपाई तुलसी के प्रिय चंद है इनसे कथा प्रवाह में सहायता मिलती है और पाठक शोता रस विभोर हो जाता है रामचरित मानस में प्रमुख रूप से दोहा तथा चौपाई चंदों का प्रयोग किया गया है दोहा चंद के बारे में तो आप रैदास को पढ़ते हुए जान ही चुके है चौपाई के बारे में संगशेप में नीचे दिया जा रहा है आईए इसे समझे चौपाई चौपाई एक प्रकार का मात्रिक चंद है इसमें दो चरण होते हैं दोनों चरणों की मात्राए बराबर सोला सोला होती है इसलिए इसे मात्रिक समशंद भी कहते हैं इस चंद के अंत में दो गुरु वर्णों का प्रयोग आवश्यक होता है पुल की सरीर सभा भै ठाड़े सोला मात्राए अंत में दो गुरु नीरज नयन नेह जल बाढ़ है सोला मात्राएं अंत में दो गुरू चौपाई छंद का प्रयोग तुलसी दास ने रामचरित मानस तथा जाईसी के पदमावत में अधिक पढ़ने को मिलता है तीन दस्मलो पाँच आईए स्वयम पढ़े आपने तुलसी के रामचरित मानस के कुछ अंशो को समझ लिया है तुलसी के समान ही मलिक मुहमद जाईसी ने भी अवधी में कावे रचना की है और दोहा और चौपाई चंदो को अपनाया है आईए जाईसी की कुछ पंक्तियों का भी आनंद ले फागुन पवन जकोर बहा जोगुन सियू जाई नहीं सहा तंजस्पियर पातभा मोरा तेही पर बिरह देई जजकोरा तरिवर जरही जरही बन ढ़ाका भाई ओननत फूली फरी साखा करही बनस्पति ही ये हुलासू मो कहबा जग दून उदासू फागु करही सब चाचरी जोरी मोही तन लाई दीन ही जस होरी जोपे पिऊ जरत अस पावा जरत मरत मोही रोशन आवा राती दिवस बस यही जियो मेरा लगो निहोर कंत अब तोरे यहतन जारो चार के कहो की पवन उड़ाओ मकुत ही मारग उड़ी परो कंत धरे जह पाओ शब्दात सीउ शीत पियर पात पीला पत्ता ओननत भाई जुग गई मोही तन लाई मेरा तन विरह से दीनी जस होरी होलिका साजल रहा है कंत पती जारो चार जलाकर राक बना दू उड़ाओ उड़ालो मकु थोड़ा सा कंत धरे जहे मेरे पती जहाँ पाओ अपने पैर रखे अवदी की उपर्युक्त पंक्तियों को आपने पढ़ा क्या आप इसका सौंदर्य भाव समझ पाएं फागुन का बसंत का मौसम आया है चारो ओर फूलो फलो से लदी डाले जुग गई है और नाईका अपने को पीले पत्ते सा कह रही है सोचिये क्यूं क्योंकि उसका पती उससे दूर है वह विरह की अगनी में जल रही है जैसे घोली जल रही है उसे उसका पती जलता हुआ भी देख ले तो उसे जल मरने का पाश्चताप नहीं होगा अंत में दोहे को एक बार और पढ़िए जैसी का यह दोहा बहुत प्रसिद है विरहनी की इच्छा क्या है जल कर राक हो जाना ही नहीं वह राक उड़कर कहां गिरे इस पर भी उसका विशेश आगर है पढ़कर बताईए कि वह राक की रूप में कहां गिरना चाहती है और क्यों तीन दसमलोच छे आपने क्या सिखा एक राम और भरत में परस्पर गहरा प्रेम है भरत के मन में राम की प्रती आदर भाव है और वे चाहते हैं कि राम अयोध्या वापस लोट चले और उनके साथ ही रहे दो आवेश में कहकई की प्रती कहे वचनों के लिए भरत के मन में पश्शताब भी है तीन तुलसी की भाषा और कथन भंगिमाओं की भी आपने अनेक विशिष्टाएं पढ़ी कवी शब्दों का प्रयोग बड़ी चातुरी से करता है मनुभावों के चित्रण में वह सिद्ध हस्त है चार अनुप्रास की अतरिक्त उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा द्रिश्टांत आदी अलंकारों का तुलसी दास ने अपने काव्य में सुन्दर प्रयोग किया है पाँच तुलसी ने रामचरित मानस की रचना अवदी भाषा में की है तीन दस्मलों साथ योग्यता विस्तार तुलसी दास भक्तिकाल की सगुन कावे धारा की रामभक्त कवी है उनका जन्म समवत 1589 1532 इश्वी में उत्तर प्रदेश के सोरो नामक स्थान में हुआ कहा जाता है कि उनका प्रारंभिंग जीवन बड़ी कठिनाईयों में बीता बाबा नरहरी दास के विश्ष्य थे और उन्ही से राम कथा में दिक्षित हुए तुलसी दास की लिखे हुए छोटे बड़े बारा ग्रंथों का उलेक आचारी रामचंदर शुक्ल ने किया है इनमें प्रमुक है दोहावली, कवितावली, गीतावली, रामचरित मानस और विनय पत्रिका सभी रचनाओं में भावो की विविदता तुलसी की सबसे बड़ी विशेशता है उन्होंने रामकथा के विविद प्रसंगों के माध्यम से पारिवारिक, सामाजिक और राजनीतिक जीवन के आदर्शों को जनता के सामने रखा तुलसी की भक्ती भावना सीधी, सरल और साध्य है राम उनके आदर्श है और मर्यादा पुरिश है रामचिरित मानस में तुलसी ने राम और शिव दोनों को एक दूसरे का भक्त दिखा कर वैशनवों और शैवों में समन्वय करने का प्रयास किया रामखता को लेकर संस्कृत और हिंदी में अनेक रचनाय है परन्तु भरत का जो रूप तुलसी ने दिखाया है वो रगुवंश या वालमे की रामायन में भी नहीं है भावों की विविद्दा के साथ साथ तुलसी की शैली में भी विविद्दा है सुग्रदास की पदशैली, चारणों की छप्य, कवित, सेवैया पदती, दोहा नीती काव्योग की भक्ती पदती और प्रेमाख्यानों की दोहा चौपाई, पदती, आदी का सफल प्रयोग तुलसी ने किया है तुलसी ने अपने समय की दोनों साहित्यक भाषाओं अवधी और ब्रच का प्रयोग किया मानस के अतरक अधिकांश रचनाओं की भाषा ब्रच है जिस पर तुलसी का अद्बुत अधिकार है झाल, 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 तुलसी ने किया जिस पर दिएकार आपधी और गाषाओं ऑफने और वाषाओं की भाषा ब्रच है